हमारे देश में कई सारे तेवहार लोग मनाते हैं और हर तेवहार का अलग-लग महत्व होता है। छट पुजा का भी हमारे देश में बहुत महत्पून तेवहार मना जाता है। इस तेवहार पर लोग वीदी विधान के साथ पुजा करते हैं। इस दिन छटी मया की पूजा के साथ साथ सूरी उपासना का भी विधान होता है। सूरी को अर्द देने का इस परव पर सबसे ज़्यादा महत्व होता है। लेकिन क्यों इस दिन सूरी को अर्द दिया जाता है और सूरी पूजन का क्या महत्व है। इसके बारे में हम आपको बताएंगे मित्रो कार्तिक मास की सुकल पच की चतुर्ती तीथी पर नहाई खाई के साथ छटपर्व का आरम होता है और अगले चार दिनों तर यह पर्व मनाया जाता है इस दिन महिलाय वरत करके संतान प्राप्ती और उनकी लंबी उम्र की कामना करती है चटपर्व कर सुरी को अर्द देकर उनका अभार व्यक्त करना इस पूजन के उनकी वीधी में आता है चटपर्व के पहले दिन असनान करके नहाई खाई होता है इसके बाद अगला दिन खरना और फिर तीसरे दिन साम को सुरी को अर्द दिया जाता है चौथे दिन सुरी को अर्द देकर इस पर्व का समापन करते हैं हिंदु पुरानी कथाओं के अनुसार रिसी मूनी नित्य सूरी को अर्ध आयनी पूजा की सुरुवात करते थे। सूरी को जल अर्पित करने से पवित्रता उत्पन होती है और महिलाये अपना अभार सूरी देव के प्रती प्रकट करती है। आपको बता दे कि ऐसा माना जाता है कि सूरी को अर्ध देने से भगवान सूरी जीवन की कई समश्याओं से रहात देते हैं और साथी रोगों से भी मुक्ती मिलती है। आपको बता दे की मानियताओं के नूसार छट का पावन पर्व, जीवन दाई सूरिदेव को अभार प्रकट करने का महापर्व होता है। छट पर घर में सुक समरिदी भी सूरि देव की पूजा करने से आती है। आपको बता दे कि कई लोग इस पूजा में सूरी को दूद से भी अर्द देते हैं और अपने परिवार के लोगों के सुखी रहने की कामना भी करते हैं इसके अलावा लोग फलों से भी सूरी देव को अर्द देते हैं मानेताओं के अनुसार कई वेदों में भी अनिक अस्तानों पर सूरी देव की रचनाय प्राप्त है और उन्हें देवों में भी सूरी की इस्तूती और उनके मंत्रादी का वर्नन भी मिलता है